Welcome to my channel दोस्तों। तो जैसा कि आप देख रहे हो, ये जो बोर्ड है 2.1 class D audio amplifier board है। ये class D technology द्वारा बना हुआ है दोस्तों। इसमें आपको ब्लूटूथ इनबिल्ड मिलेगा और इसकी वाटेज की बात करें तो ये 50 प्लस 50 एंड 100 वाट अलग से आउटपुट देता है सबवूफर के लिए। 50 प्लस 50 आपको दो चैनल लेफ़्ट राइट चैनल से मिल जाता है और सबवूफर के लिए आपको 100 वाट अलग से बेस का जो है आउटपुट मिल जाता है, जो कि ये 4 ओम से 8 ओम पर देता है। इसकी पावर सप्लाई की बात करें तो इस पर ये है 24 वोल्ट 10 एम्पेयर की पावर सप्लाई से चलेगा और इसमें आपको ब्लूटूथ के साथ एक ऑक्स का कनेक्टर मिल जाता है, जिससे आप ब्लूटूथ के अलावा इसे ऑक्स से भी चला सकते हो। इस बोर्ड में मुझे यह एक अच्छी बात लगी दोस्तों कि इसमें जो है इनपुट पे इनपुट पे एक रिले का उपयोग किया गया है। इस रिले से होता यह है कि दोस्तों अगर आप इसे बाहर से इनपुट देते हो तो अगर आपके इनपुट में कोई भी नॉइज़ है तो वह आपके साउंड में मिक्स नहीं होगी दोस्तों और आपको एकदम क्लियर साउंड मिलेगी। एंड दोस्तों आगे हमें इसमें पांच कंट्रोलर बटन देखने को मिलेंगे दोस्तों, जिसमें कि हमारा पहला जो है वॉल्यूम का है और साथ में इस पे जो है ऑन ऑफ का स्विच दिया है। इसमें हमें मास्टर वॉल्यूम कंट्रोल के साथ एक ऑन ऑफ का स्विच भी लगा हुआ है। इसके बाद जो हमारा दूसरा बटन है वो लेफ्ट और राइट चैनल के बेस कंट्रोल के लिए है। इसके बाद तीसरा बटन लेफ्ट राइट के चैनल को ट्रेबल कंट्रोल के लिए है और जो चौथा बटन है वो बूफर का जो वॉल्यूम कंट्रोल के लिए है, वॉल्यूम यानी कि बेस कंट्रोल के बूफर का। और जो हमारा लास्ट है वो बूफर सब बूफर की फ्रीक्वेंसी सेट करने के लिए जो हमें कंट्रोल बटन दिया गया है दोस्तों। इससे आपको यह बेनिफिट होगा कि इस पर आप किसी भी तरह का बूफर जो आरामदारी से कनेक्ट करके इस पर सेट कर सकते हैं फ्रीक्वेंसी, और बहुत ही आपका जो अच्छा रिस्पॉन्स से बूफर जो आपका चलेगा। आगे दोस्तों बात करते हैं इस बोर्ड की साउंड क्वालिटी की। दोस्तों इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है दोस्तों और ट्रेबल का कंट्रोल भी काफ़ी अच्छे से ये बोर्ड करता है। इसमें जो कंट्रोलर बटन लगे हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी के है, इसलिए बेस और ट्रेबल को काफ़ी अच्छे से वो कंट्रोल कर लेते हैं। लेकिन काफ़ी लोगों की इस बोर्ड में कंप्लेंट आई है कि हमारे इस बोर्ड में ऐसी ख़राब हो जाती है, ये ख़राब हो जाता है, वो ख़राब हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, इसका मेन मुख्य कारण जो है वो है इस बोर्ड को प्रॉपर तरीके से न चलाना। देखिए दोस्तों, वैसे तो इसकी जो कंपनी है वो क्लेम करती है कि इसे आप फोर ओम और एट ओम पर चला सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो चौबीस वोल्ट हाई पावर सप्लाई पे अगर आप इसे फोर ओम पर चलाओगे तो इससे आपकी हीट होकर ख़राब होने के चांसेस जो है बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर आप इस बोर्ड को 24 वोल्ट की सप्लाई देकर चलाना चाहते हो तो इस पर जो है एट ओम का स्पीकर चलाए, इससे जो आपकी ऐसी हीट नहीं होगी और आपका बोर्ड एकदम अच्छे से चलेगा।
चाहे इसकी कंपनी जो है फोर ओम पर चलाने का क्लेम कर रही हो, लेकिन फिर भी जो है इसे एट ओम पर चलाए, चौबीस वोल्ट की पावर सप्लाई लगाते हैं तो आपको इसको एट ओम पर चलाना है दोस्तों, ऐसी जो है हीटिंग नहीं होगी। दोस्तों चाहे कंपनी फोर ओम पर चलाने का क्लेम कर रही हो, लेकिन आपको जो है इसे एट ओम पर चलाना है, क्योंकि 24 वोल्ट काफ़ी हाई पावर सप्लाई होती है और उस 24 वोल्ट हाई पावर सप्लाई पे अगर आप इसे फोर ओम पर चलाओगे तो ये आपकी आईसी हीट होकर ख़राब होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। वैसे इसमें आईसी में दोस्तों हीटिंग के लिए टेम्परेचर कंट्रोलर होता है, लेकिन वह क्या करता है, हीट होने के बाद पावर लेस करने लगता है। अगर आप दोस्तों चाहते हो कि मुझे इस बोर्ड पर फोर ओम का स्पीकर ही चलाना है तो आप जो पावर सप्लाई है उसको जो है कम कर सकते हो। दोस्तों इस पे जो है बारह वोल्ट से चौबीस वोल्ट के बीच में आप कितने भी जो है पावर पावर सप्लाई इस पर दे सकते हो, वो आपके हिसाब से आपको जितने वाटेज चाहिए उसके आप हिसाब से इस पे जो है पावर दोगे तो आपका जो है बोर्ड अच्छे से वर्क करेगा। इसकी मिनिमम पावर दोस्तों बारह वोल्ट से चौबीस वोल्ट तक चलता है दोस्तों ये। अगर चौबीस वोल्ट देते हो तो एट ओम का स्पीकर चलाइए, अगर फोर ओम का स्पीकर चलाना है तो चौबीस वोल्ट से कम सप्लाई दीजिए। इसकी एक अच्छी बात लगी दोस्तों मुझे, ये बोर्ड जो है इंडिया में बना है दोस्तों। अब इंडिया के जो है मैन्युफैक्चरर्स जो है काफ़ी अच्छे बोर्ड मैन्युफैक्चरिंग करने लग गए हैं। और दोस्तों फ़िलहाल के टाइम में इसका जो है प्राइस पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के बीच में है। दोस्तों यह बोर्ड इंडिया में बना है और इसकी जो है साउंड क्वालिटी काफ़ी मुझे अच्छी लगी, इसलिए मैं इस बोर्ड को जो है काफ़ी अच्छा मानता हूँ। दोस्तों अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो इसका जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप जो है ख़रीद सकते हो इस बोर्ड को। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि यह बोर्ड आपका लॉन्ग लाइफ टाइम चले दोस्तों, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो इस पर सभी स्पीकर एट ओम का लगाए, चाहे वो बेस का हो या फिर जो आपका वॉल्यूम का हो बेस ट्रैवल के लिए, इस पर आप जो है सभी स्पीकर जो है एट ओम के लगाइए, आपकी जो है ये Amplifier board सालों साल एकदम अच्छे से चलेगा। और दोस्तों इसमें जो है हीट सिंक काफ़ी जो है बड़ी देखने को मिलती है, इसमें जो दो हीट सिंक लगाई गई है और इसका जो मॉडल नंबर है वो है T P A इकतीस सोलह डी टू। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा इसका मॉडल नंबर। दोस्तों अब जो है class D amplifier की काफ़ी डिमांड बढ़ रही है, इसलिए हो सकता है कि आगे के टाइम में यह बोर्ड जो है और ज़्यादा महंगा हो जाए। तो दोस्तों यदि आप एक 2.1 amplifier board ख़रीदना चाहते हो तो यह आपके लिए बेस्ट रहेगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसकी जो साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ये हमारे इंडिया का Amplifier board है दोस्तों, इंडिया में बना हुआ है दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी बोर्ड की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।